दुनिया भर के क्रिकेट प्रशंसकों को अब आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल का इंतज़ार है। भारत और न्यूजीलैंड 18 जून को साउथहैम्पटन में खिताब के लिए मैदान पर उतरेंगे। इस मुकाबले से पहले कई प्रमुख खिलाड़ी और क्रिकेट विशेषज्ञ अपनी संभावित विजेता और संभावित प्लेइंग इलेवेंस पर अपनी बात रख चुके हैं। अब इसी कड़ी में ऑस्ट्रेलिया के सलामी बल्लेबाज David Warner भी आ गए हैं। David Warner ने इस मुकाबले पर चर्चा की और कहा कि भारत को Ravindra Jadeja और आर अश्विन दोनों को मैदान पर उतारना चाहिए। जडेजा के महत्व को उजागर करते हुए वार्नर ने कहा कि बाएँ हाथ का लेग स्पिनर लगातार एक विशेष लाइन लेंथ पर गेंद फेंक सकता है, जो WTC FINAL में कीवियों को परेशान कर सकता है। वार्नर ने बताया है कि समय के साथ जडेजा ने बाएँ हाथ के बल्लेबाजों के खिलाफ असाधारण रूप से गेंदबाजी की है। केवल एक छोटा सा फुटमार्क होना चाहिए जो एक रोटी के आकार का हो सकता है। वो वहाँ लगातार हिट करेंगे और वे उन दो स्पिनर से परेशान होने वाले हैं, मुझे लगता है। हालाँकि इंग्लैंड के हालात स्पिनर्स के पक्ष में ज़्यादा नहीं जाते, फिर भी विशेषज्ञों ने टीम इंडिया में अश्विन और जडेजा दोनों को खिलाने की सिफारिशें की हैं। इसलिए ये देखना दिलचस्प होगा कि विराट कोहली और टीम प्रबंधक अंतिम मुकाबले में किस प्लेइंग इलेवन का चयन करता है।